Hello friends, हमारी चैनल Techno silentstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम वीडियो में बात करेंगे टूल्स एंड टेक्नोलॉजीज के बारे में। जो भी कंप्यूटर फील्ड के प्रोजेक्ट है उसमें वो चाहे A S P dot net हो, जावा हो, पी एच पी हो, एच टी एम एल का प्रोजेक्ट हो, एंड्रॉयड हो या पाइथन हो या अदर कोई भी लैंग्वेज का प्रोजेक्ट हो, उसमें टूल्स एंड टेक्नोलॉजी की भूमिका बहुत ही अहम होती है। दोस्तों टूल्स एंड टेक्नोलॉजी बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो कैसे और कौन सी लैंग्वेज में कौन कौन से टूल्स टेक्नोलॉजी यूज होते हैं उसके बारे में आज हम वीडियो में बात करेंगे। चलो दोस्तों वीडियो में पूरा देखते हैं। दोस्तों ज़्यादातर ये जो फाइव जो टूल्स एंड टेक्नोलॉजी है उसका यूज होता है। कोई भी लैंग्वेज हो उसमें एक फ्रंट एंड टूल का यूज होता है और सेकंड वन है वो बैक एंड टूल, यानी कि डेटाबेस में कौन सा जो टूल्स का यूज होता है वो। और थर्ड वन डॉक्यूमेंट टूल। दोस्तों डॉक्यूमेंटेशन के लिए भी कोई ना कोई टूल का यूज होता है और एक डिजाइनिंग टूल और अदर कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी टूल्स का यूज होता है। दोस्तों हम बात करेंगे A S P dot net में। अच्छा है A S P dot net में हम प्रोजेक्ट बनाए और चाहे सी शार्प लैंग्वेज का यूज़ करें या विजुअल बेसिक यानी कि वी बी डॉट नेट का यूज़ करें, उसमें दोस्तों फ्रंट एंड टूल में माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो का यूज़ होता है और बैक एंड में एस क्यू एल या तो एम एस एक्सेस यानी कि एम एस ऑफिस में जो भी एक्सेस आते हैं उसमें भी आप डेटाबेस बना सकते हैं और डॉक्यूमेंटेशन के लिए आप एम एस ऑफिस का यूज़ कर सकते हैं और उसमें फोटोशॉप का भी यूज़ होता है क्योंकि फोटो को एडिट करने के लिए और क्रॉपिंग करने के लिए फोटोशॉप के अलावा दोस्तों स्निपिंग टूल का भी यूज़ होता है स्क्रीनशॉट के लिए। आगे दोस्तों हम बात करें तो पीएचपी में। दोस्तों आप पीएचपी लैंग्वेज का प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं तो उसमें आप कौन कौन से टूल यूज़ करना पड़ता है। उसमें दोस्तों एक तो नोटपैड प्लस प्लस, या तो आप डिजाइनिंग के लिए नोटपैड प्लस प्लस या तो आप एच टी एम एल एडिटर का भी यूज़ कर सकते हैं और एक आपको सर्वर की ज़रूरत होगी, उसमें दोस्तों आप वेब सर्वर का यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा जो डेटाबेस के लिए माई एस क्यू एल को यूज़ करना पड़ेगा और जो भी डॉक्यूमेंटेशन के लिए उसमें दोस्तों एम एस ऑफिस, फोटोशॉप और स्निपिंग टूल का यूज़ तो होता ही है। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करें तो जावा में। जावा में दोस्तों कि जावा प्रोजेक्ट बनाते वक्त कौन कौन से टूल्स टेक्नोलॉजी यूज होते हैं, तो उसमें दोस्तों डिजाइनिंग के लिए सबसे पहले फ्रंट एंड टूल में जे क्रिएटर या तो आप इंक्लिप एडिटर या तो कोई उसके अलावा भी बहुत से टूल्स है उसका यूज़ आप कर सकते हैं और बैक एंड के लिए आप जे डी के का यूज़ कर सकते हैं दोस्तों और जो सर्वर एस क्यू एल सर्वर का यूज़ कर सकते हैं। और जो भी डॉक्यूमेंटेशन तो दोस्तों कोई भी लैंग्वेज का प्रोजेक्ट हो उसमें सेम ही रहेगा। आप एम एस एक्सेस यानी कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस और फोटोशॉप और स्निपिंग टूल और बहुत से अदर टूल्स है और पेंट्स और सारे और कोई भी टूल्स का यूज़ आप कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करें तो चाहे प्रोजेक्ट्स हो एंड्रॉयड का। आप एंड्रॉयड लैंग्वेज की दोस्तों प्रोजेक्ट्स में बात करें तो एंड्रॉयड में एक तो आप एंड्रॉयड स्टूडियो का यूज़ कर सकते हैं, या तो आप इंटेलिज, जो इंटेलिज है जावा का, उसमें दोस्तों आप एंड्रॉइड एंड्रॉइड के जो भी सारे प्रोजेक्ट्स है वो भी आप बना सकते हैं। और उसके अलावा आपको कौन सा टूल्स की ज़रूरत होगी तो उसमें दोस्तों आप एंड्रॉयड स्टूडियो में काम कर रहे हैं तो आपको एक एंड्रॉयड इम्यूलेटर को डाउनलोड करके उसका भी यूज़ आप दोस्तों कर सकते हैं। और भी बहुत सारे टूल्स है उसका यूज़ भी आप दोस्तों कर सकते हैं। और जो भी डॉक्यूमेंटेशन और प्रेजेंटेशन के लिए दोस्तों तो उसमें आप एम एस एक्सेस का यूज़ करेंगे। एम एस एक्सेस में दोस्तों डॉक्यूमेंट के लिए आपको वर्ड, एम एस वर्ड का यूज़ करना पड़ेगा। और जो भी आप प्रेजेंटेशन की आप पीपीटी बना रहे होते हैं तो पीपीटी में आपको जो एम एक्स पावर पॉइंट है उसका यूज़ करना पड़ेगा। उसके अलावा दोस्तों स्क्रीनशॉट में आप स्निपिंग टूल का यूज़ कर सकते हैं और जो भी फोटो एडिटिंग आता है अपने प्रोजेक्ट में उसमें आप फोटोशॉप का यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों बात करें हम तो एच टी एम एल, दोस्तों आप जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं उसके जैसे आप एच टी एम एल में भी एक खुद एक अच्छा सा एक प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। एच टी एम एल में दोस्तों पूरा प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए आपको रेफरेंस देना पड़ता है, क्योंकि उसमें हर जगह एच रेफ देके रेफरेंस देके कोई भी कनेक्टिविटी कर सकते हो। उसके अलावा उसमें कौन कौन से टूल्स का दोस्तों यूज हो तो उसमें दोस्तों notepad plus plus, H T M L editor, उसके अलावा आप एम एस एक्सेस का यूज़ कर सकते हैं। और जो भी डॉक्यूमेंटेशन है उसमें तो दोस्तों सब में सेम ही रहता है, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन में वो सारी चीज़ें और रिपोर्ट और सारे जो भी प्रपोजल है वो सारे देने पड़ते हैं। उसके अलावा दोस्तों हम बात करें तो जो पाइथन जैसी लैंग्वेज है उसमें भी आप प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं, पाइथन हो वो चाहे कोई भी लैंग्वेज हो, उसमें दोस्तों ये सारी चीज़ें हैं वो तो सब में सेम ही रहती है। तो टूल्स एंड टेक्नोलॉजी दोस्तों सभी सबकी भूमिका अहम थी। तो आपको कौन सी लैंग्वेज का प्रोजेक्ट्स बनाना है और कौन से फ्रंट एंड में कौन सा टूल का यूज़ करेंगे, बैक एंड में कौन सा टूल का यूज़ करेंगे, उसका नॉलेज आपके पास होना बहुत ही आवश्यक है, तभी आपको प्रोजेक्ट्स को स्टार्ट करना है दोस्तों। क्योंकि कौन सा टूल्स एंड टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे तो आपका प्रोजेक्ट है और शॉर्ट टाइम में कंप्लीट हो सकता है और आपके प्रोजेक्ट्स में एरर कम आ सकती है। तो इसलिए दोस्तों कि इसका नॉलेज होना आवश्यक था। दोस्तों हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और कमेंट करो। और अभी तक आपने हमारी चैनल Techno silentstudy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारी चैनल Techno silentstudy को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी न्यू वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन बहुत ही जल्द आपको मिल जाए। दोस्तों बहुत जल्द मिलेंगे एक न्यू वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।